आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल टाइम्स ऑफ राजस्थान पर। आज हम आपको गौतम राजपूतों के बारे में जानकारी देंगे, तो आइए शुरू करते हैं। गौतम राजपूत वंश, सूर्यवंश, इक्ष्वाकु, शाक्य गोत्र, गौतम, प्रवर पाँच, गौतम, अंगिरस, अप्सार, बारहस्पत्य, ध्रुव, कुलदेवी, चामुंडा माता, बंदी माता, दुर्गा माता, देवता महादेव, योगेश्वर, श्री रामचंद्र जी, वेद, यजुर्वेद, शाखा, वाजसनेयी, प्रसिद्ध महापुरुष, गौतम बुधवार, सूत्र, पारस्कर गृहा सूत्र, गौतम वंश का महामंत्र, रेणुका, सुक्रय काशी कालबटेश्वर, कालिंजर महाकाय अश्वब्लांगनव मुक्तद, प्राचीन राज्य, कपिलवस्तु, अर्गल, मेहनगर, कोराव, बारा उन्नाव, लश्करपुरोई याबदायूं, निवास अवध, रुहेलखंड, पूर्वांचल, बिहार, मध्य प्रदेश। शाखाएं कंडवार, गौनिहा, रावत, अंटैया, गौतमिया आदि। प्राचीन शाखाएं मोरी, मौर्य, परमार संभवत, शोध जारी। अनुमानित जनसंख्या एक हज़ार आठ सौ इक्यानवे की जनगणना में यूपी में कुल इक्यावन हजार नौ सौ सत्तर गौतम राजपूत थे। अब करीब दो से ढाई लाख होंगे। इसमें बिहार और मध्य प्रदेश के गौतम राजपूतों की संख्या भी जोड़ ले तो करीब तीन लाख पचास हजार गौतम राजपूतों की संख्या देश भर में होगी। गौतम सूर्यवंशी राजपूत हैं। यह अयोध्या के सूर्यवंश से अलग हुई शाखा है। इन्हें पहले शाक्य वंश भी कहा जाता है। गौतम ऋषि द्वारा दीक्षित होने के कारण इनका ऋषि गोत्र गौतम हुआ, जिसके बाद ये गौतम क्षत्रिय कहलाए जाने लगे। वंश भास्कर के अनुसार भगवान राम के किसी वंशज ने प्राचीन काल में अपना राज्य नेपाल में स्थापित किया। इसी वंश में महाराणा शाक्य सिंह हुए, जिनके नाम से यह शाक्य वंश कहा जाने लगा। इसकी राजधानी कपिलवस्तु, गोरखपुर थी। इसी वंश में आगे चलकर शुद्धोदन हुए, जिनकी बड़ी रानी से सिद्धार्थ उत्पन्न हुए, जो गौतम नाम से सुविख्यात हुए, जो संसार से विरक्त होकर प्रभु भक्ति में लीन हो गए। संसार से विरक्त होने से पहले इनकी रानी यशोधरा को पुत्र राहुल उत्पन्न हो चुका था। इन्हीं गौतम बुधवार के वंशज गौतम राजपूत कहलाते हैं। इस वंश में राव, रावत, राणा, राजा आदि पदवी प्राप्त घराने हैं। अश्वघोष के अनुसार गौतम गोत्री कपिल नामक तपस्वी मुनि अपने महात्म्य के कारण दीर्घ तपस के समान और अपनी बुद्धि के कारण काव्य, शुक्रवार तथा अंगिरस के समान था। उसका आश्रम हिमालय के पार्श्व में था। कई इक्ष्वाकु वंशी राजपुत्र मातृद्वेष के कारण और अपने पिता के सत्य की रक्षा के निमित्त राजलक्ष्मी का परित्याग कर उस आश्रम में जा रहे थे। कपिल उनका उपाध्याय गुरुवार हुआ, जिससे वे राजकुमार, जो पहले कौत्स गोत्री थे, अब अपने गुरुवार के गोत्र के अनुसार गौतम गोत्री कहलाए। एक ही पिता के पुत्र भिन्न भिन्न गुरुओं के कारण भिन्न भिन्न गोत्र के हो जाते हैं, जैसे कि राम, बलराम का गोत्र गाग्र्य और वासुभद्र, कृष्ण का गौतम हुआ। जिस आश्रम में उन राजपुत्रों ने निवास किया, वर्षाक नामक वृक्षों से आच्छादित होने के कारण वे इक्ष्वाकुवंशी शाक्य नाम से प्रसिद्ध हुए। गौतम गोत्री कपिल ने अपने वंश की प्रथा के अनुसार उन राजपुत्रों के संस्कार किए और उक्त मुनि तथा उन क्षत्रिय पुंगव राजपुत्रों के कारण उस आश्रम ने एक साथ ब्रह्मक्षत्र की शोभा धारण की। एक अन्य मत के अनुसार श्रृंगी ऋषि का विवाह कनौज के गहरवा राजा की पुत्री से हुआ। उसके दो पुत्र हुए, एक ने अर्गल के गौतम वंश की नींव रखी और दूसरे पदम से सेंगर वंश चला। इस मत के आविष्कारक ने लिखा कि 135 पीढ़ियों तक सेंगर वंश पहले सीलोन, लंका, फिर मालवा होते हुए ग्यारहवीं सदी में जालौन में कनार में स्थापित हुए। किंतु यह मत बिल्कुल गलत है, क्योंकि पहले तो अर्गल का गौतम वंश सूर्यवंशी क्षत्रिय गौतम बुधवार का वंशज है, और दूसरी बात की कनौज में गहरवार वंश का शासन ही दसवीं सदी के बाद शुरू हुआ। तो उसे 135 पीढ़ी पहले वहां के गहरवार राजा की पुत्री से श्रृंगी ऋषि का विवाह होना असंभव है। गौतम बुधवार का जन्म भी इसी वंश में हुआ था। शाक्य राज्य पर कौशल नरेश विभाग द्वारा आक्रमण कर इसे नष्ट कर दिया गया था, जिसके बाद बच्चे हुए शाक्य गौतम क्षत्रियों द्वारा अमृतोदन के पुत्र पांडु के नेतृत्व में अर्गल राज्य की स्थापना की गई। अर्गल आज के पूर्वांचल के फतेहपुर जिले में स्थित है। प्रसिद्ध गौतम राजा अंगद देव ने अपने नाम का रिंद नदी के किनारे अर्गल नाम की आबादी को आबाद करवाया और गौतम के खानदान की राजधानी स्थापित किया। राजा अंगद देव की लड़की अंगारमती राजा कर्णदेव को ब्याही थी। राजा अंगदेव ने अर्गल से तीन मील दक्षिण की तरफ एक किला बनवाया और इस किले का नाम सीकरी कोट। यह किला गए में ध्वंसावशेष के रूप में आज भी विद्यमान है। राजा अंगद देव, बलिभद्र देव, राजा श्रीमान देव, राजा ध्वजमान देव, राजा शिवमान देव। राजा शिवमान देव ने अर्गल से एक मील दक्षिण रिंद नदी के किनारे अर्गलेश्वर महादेव का मंदिर बनवाया। यहाँ आज भी शिवव्रत का मेला लगता है।
अर्गल राजा कलिंग देव ने रिंद नदी के किनारे कोडे, कोरा का किला बनवाया। तेरहवीं शताब्दी में भरो द्वारा अर्गल का हिस्सा दबा लिया था। उस समय अर्गल राज्य में अवध क्षेत्र के कनौज के रायबरेली, फतेहपुर, बांदा के कुछ क्षेत्र आते थे। 1320 के पास अर्गल के गौतम राजा नचिकेत सिंह व बैस ठाकुर अभय सिंह व निर्भय सिंह का जिक्र आता है। उस समय बैसवारा में सम्राट हर्षवर्धन के वंशज बैस ठाकुरों का उदय हो रहा था। उनके नाम पर ही इस क्षेत्र को बैसवारा क्षेत्र कहा गया। एक युद्ध में नचिकेत सिंह और उनकी पत्नी को गंगा स्नान के समय विरोधी मुस्लिम सेना ने घेर लिया तो निर्भय व अभय सिंह ने उन्हें बचाया था। इसमें निर्भय सिंह को वीर गति प्राप्त हुई थी। राजा ने अभय सिंह की बहादुरी से खुश होकर उन्हें अपनी पुत्री ब्याह दी और दहेज में उसे डोडिया खेड़ा का क्षेत्र सहित रायबरेली के चौबीस परगना, उस समय यह रायबरेली में आता था, और फतेहपुर का आशा खेड़ा का राजा बनाया था। 1323 ईस्वी में अभय सिंह बैस यहाँ के राजा हुए थे। यह पूरा क्षेत्र भरों से खाली कराने में अभय सिंह की दो पीढ़ियां लगीं। इसके बाद आगे की पीढ़ी में मर्दन सिंह का जिक्र आता है। अर्गल के गौतम राजा द्वारा चौसा के युद्ध में हुमायूं को हराया गया, जिससे शेरशाह सूरी को मुगलों को अपदस्थ कर भारत का सम्राट बनने में सहायता मिली। जब मुगलों का भारत में दोबारा आधिपत्य हुआ तो उन्होंने बदले की भावना से अर्गल राज्य पर हमला किया और यह राज्य नष्ट हो गया। फिर भी बस्ती गोरखपुर क्षेत्र में गौतम राजपूतों की प्रभुसत्ता बनी रही और ब्रिटिश काल तक गौतम राजपूतों के एक जमींदार परिवार शिवराम सिंह लाला को अर्गल नरेश की उपाधि बनी रही। अर्गल के गौतम राजपूतों की एक शाखा पूर्वांचल गई। वहां मेहनगर के राजा विक्रमजीत गौतम ने किसी मुस्लिम स्त्री से विवाह कर लिया, जिससे उन्हें राजपूत समाज से बाहर कर दिया गया। विक्रमजीत की मुस्लिम पत्नी के पुत्र ने इस्लाम धर्म ग्रहण कर लिया, जिसका नाम आजम खान रखा गया। इसी आजम खान ने आजमगढ़ राज्य की नींव रखी। बस्ती जिले में नगर के गौतम राजा प्रताप नारायण सिंह ने एक हज़ार आठ सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों के विरुद्ध क्रांति में बढ़ चढ़कर भाग लिया तथा अंग्रेजों को कई बार मात दी, लेकिन उनके कुछ दुष्ट सहयोगियों द्वारा विश्वासघात करने के कारण वो पकड़े गए तथा उन्हें अंग्रेजों द्वारा मृत्युदंड की सजा दी गई। इस क्षेत्र के गौतम राजपूतों ने औरंगजेब का भी मुकाबला किया था। उत्तराधिकार संघर्ष में शाह शुजा भागकर फतेहपुर आया था, जिसे गौतम राजपूतों ने शरण दी थी, जिसके बाद औरंगजेब की नब्बे हजार सेना ने हमला किया, जिसका 2000 गौतम राजपूतों द्वारा वीरता से मुकाबला किया गया। इसमें हिंदू राजपूतों के साथ मुस्लिम गौतम ठाकुरों ने भी कंधे से कंधा मिलाकर जंग लड़ी।
बाद में यहाँ के गौतम राजपूतों ने अंग्रेज़ों का भी जमकर मुकाबला किया और बगावत के कारण एक इमली के पेड़ पर बावन गौतम राजपूतों को अंग्रेज़ों द्वारा फांसी की सजा दी गई। आज गौतम राजपूत गाजीपुर, फतेहपुर, मुरादाबाद, बदायूं, कानपुर, बलिया, आजमगढ़, फैजाबाद, बांदा, प्रतापगढ़, फर्रुखाबाद, शाहबाद, गोरखपुर, बनारस, बहराइच जिले, उत्तर प्रदेश, आरा, छपरा, दरभंगा बिहार, चंद्रपुरा, नारायणगढ़, मंदसौर, रायपुर, मध्य प्रदेश आदि जिलों में बासे हैं। कंडवार देश दूधेला, पहाड़ी चक जिला छपरा बिहार में बहुसंख्या में बसे हैं। चंद्रपुरा, नारायणगढ़, मंदसौर में उत्तर प्रदेश के फतेहपुर से आकर गौतम राजपूत बसे हैं। कुछ गौतम राजपूत पंजाब के पटियाला और हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर, हमीरपुर, कांगड़ा, चंबा में भी मिलते हैं। गौतम राजपूतों की एक शाखा गाजीपुर के जमानिया करंडा बेल्ट में भी है। विधायक राजकुमार सिंह गौतम करंडा क्षेत्र के मैनपुर गांव के ही निवासी हैं, जो गौतम ठाकुरों का काफी दबंग गांव है। बाकी गौतमों की एक पट्टी आजमगढ़ के मेहनगर लालगंज बेल्ट में भी है। गौतम क्षत्रिय की खापें निम्नलिखित हैं। गौतमिया गौतम उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ और गोरखपुर जिलों में है। गोनिया गौतम बलिया, शाहबाद, बिहार आदि जिलों में है। कंडवार गौतम कंडावेन घाट के पास रहने वाले गौतम क्षत्रिय कंडवार गौतम कहे जाने लगे। ये बिहार के छपरा आदि जिलों में हैं। अंटाइया गौतम इन्होंने अपनी जागीर अणटसंट व्यर्थ में खो दी, इसीलिए अंटाइया गौतम कहलाते हैं। ये सरयू नदी के किनारे चकिया, श्रीनगर, जमालपुर, नारायणगढ़ आदि गांवों में बताए गए हैं। मौर्य गौतम इस वंश के क्षत्रिय उत्तर प्रदेश के मथुरा, फतेहपुर सीकरी, मध्य प्रदेश के उज्जैन, इंदौर तथा निमाड़ बिहार के आरा जिलों में पाए जाते हैं। रावत क्षत्रिय गौत्र भारद्वाज प्रवर्तीन भारद्वाज बृहस्पतिवार अंगिरस वेद यजुर्वेद देवी चंडी गौतम वंश की उपशाखा है। इन क्षत्रियों का निवास उन्नाव तथा फतेहपुर जिलों में है। उन्नाव जिले में बारह की स्टेट गौतम राजपूतों की है। इसके महिपाल सिंह जमींदार थे। कोरांव का दुर्ग भी गौतम राजपूतों द्वारा ही बनवाया गया था। बौद्ध ग्रंथ महायान के अनुसार मौर्य क्षत्रिय भी शाक्य गौतम क्षत्रियों की एक शाखा है। ईस्ट यूपी, बदायूं के आसपास, बिहार व मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में गौतम राजपूत बड़ी संख्या में मिलते हैं। अब बहुत से नीची जाति के लोग भी खुद को बौद्ध धर्मावलंबी बताकर गौतम सरनेम लगाते हैं।
जिससे इन इलाकों के बाहर के लोग किसी गौतम नामधारी को राजपूत नहीं, बल्कि नीची जाति का समझने की भूल करते हैं। जबकि गौतम टाइटल राजपूत भूमिहार ब्राह्मण तीनों जातियों में मिलते हैं। बदायूं के गौतम राजपूत अलवर में निकुंभ राजपूतों के सामंत थे, जो पांचवी सदी के बाद बदायूं क्षेत्र में आए और हूणों को हराकर सत्ता स्थापित की। ये हूण नामक विदेशी हमलावर आज गुजर जाति में मिलते हैं। मेरठ ज़िले में बारह गाँव हूण गुजरों के आज भी आबाद हैं। भाइयों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि आपको चैनल की हर नई अपडेट्स मिलती रहे।